हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Sikandar Classes पर। आज हम लोग क्लास टेंथ के क्लास टेंथ के साइंस, क्लास टेंथ के एनसीईआरटी साइंस का बायोलॉजी के बायोलॉजी का chapter number three, chapter number three जैव प्रक्रम, चैप्टर नंबर थ्री के जैव प्रक्रम का जितने भी Objective Question बने हैं इसमें सब लेकर आए हैं। इससे एग्जाम में एक भी ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछा, इससे एग्जाम में एक भी बाहर क्वेश्चन नहीं पूछेगा। जैव प्रक्रम के परिवहन से जितने भी क्वेश्चन बने हैं सबको हम इस वीडियो में लेकर आए हैं, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखिएगा। एग्जाम में इससे जितना लेकर आए उससे एक भी ज़्यादा क्वेश्चन नहीं पूछेगा। यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेगा। चलिए आगे पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। कह किसी कोष के पौधे जैसे क्या होगा, क्लेमाइडोमोनस या यूग्लीना। एक कोष के पौधे क्या है, क्लेमाइडोमोनस और यूग्लीना। कहेगा क्लेमाइडोमोनस और यूग्लीना कैसे पौधे हैं, तो एक कोष के पौधे। या बहुकोश के पौधे क्या होते हैं, शैवाल। शैवाल कैसा होता है, बहुकोश के पौधे में खाद्य पदार्थों का परिवहन जो है होता है। परिवहन जो है किस क्रिया द्वारा होता है, किसके द्वारा होता है, किस क्रिया द्वारा होता है। एक कोश के पौधे तथा बहुकोश के पौधों में खाद्य पदार्थों का परिवहन होता है, किस क्रिया द्वारा परिवहन होता है, किसके द्वारा होता है। अगर आप लोगों को पता हो तो कोशिश कीजिएगा पहले कमेंट बॉक्स में आंसर बताने का। चलिए, तो किसके द्वारा होता है, तो विसरण क्रिया द्वारा। किसके द्वारा, विसरण क्रिया द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जाइलम में पादप में जाइलम उत्तरदायी होता है। पादप में जाइलम उत्तरदायी होता है और एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है। एग्जाम में बहुते बार पूछा हुआ है कि जाइलम में पादप में जाइलम उत्तरदायी होता है, जाइलम उत्तरदायी होता है मतलब जाइलम का कार्य क्या है। अब कंपटीशन में भी ये पूछा जाता है। तो क्या है जाइलम का क्या कार्य है, तो जल का परिवहन करता है। जाइलम जो होता है जल का परिवहन करता है, जल को ढोने का कार्य करता है, जल को एक स्थान दूसरे स्थान तक पहुंचाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा रक्त से हृदय, करा हृदय से रक्त रुधिर को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है। रक्त से हृदय, रक्त से सॉरी हृदय से रक्त रुधिर को संपूर्ण शरीर में पंप किया जाता है, यानी किसके द्वारा पंप किया जाता है, तो निलय द्वारा। किसके द्वारा पंप किया जाता है, निलय द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा मेमेलिया वर्ग के जंतु, जैसे में कौन होता है, मानव। कहेगा मेमेलिया वर्ग के जंतु क्या होता है, मानव। या मानव पूछेगा कैसा जंतु है, तो मेमेलिया वर्ग के जंतु में हृदय कितने कोष्ठ में बटे होते हैं, कितने कोष्ठों में बटे होते हैं, मानव का हृदय कितने कोष्ठ में बटल होता है, कई भाग में बटा होता है, तो चार कोष्ठ में बटा होता है। कई भाग में बटा होता है, चार भाग में बटा होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कर पादप में फ्लोएम उत्तरदायी होता है। ये भी क्वेश्चन जो है एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है, बहुत बार पूछा हुआ है। पादप में फ्लोएम उत्तरदायी होता है, माने किस चीज के लिए उत्तरदायी होता है।
तो भोजन और खनिज लवण का वहन करता है। भोजन को खाद्य पदार्थों को एक स्थान दूसरे स्थान तक ले जाता है। खाद्य पदार्थों को एक स्थान दूसरे स्थान तक ले जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा कि रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है। रक्त का थक्का बनाने में कौन सहायक होता है? तो रक्त बिंबाणु या प्लेटलेट्स, इसे बोलते हैं फाइब्रोजीन। रक्त का थक्का बनाने में कौन सहायक होता है? फाइब्रोजीन या रक्त पट्टिकाणु या प्लेटलेट्स या रक्त बिंबाणु। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पौधों में फ्लोएम द्वारा खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण किस रूप में होता है? पौधों में फ्लोएम द्वारा खाद्य पदार्थों का स्थानांतरण मतलब एक स्थान दूसरे स्थान तक जो जाता है किसके रूप में जाता है? एग्जाम में ये भी बहुत बार पूछा हुआ है, किसके रूप में जाता है? तो सुक्रोज के रूप में। किसके रूप में? सुक्रोज के रूप में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा फ्लोएम से खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधे में किस दिशा में होता है? फ्लोएम से खाद्य पदार्थों का परिवहन पौधे में किस दिशा में होता है? पौधे में किस दिशा में होता है? तो खाद्य पदार्थों का परिवहन पूछेगा किस दिशा में होता है, तो दोनों दिशा में। क्या होता है? खाद्य पदार्थों का परिवहन क्या होता है? दोनों दिशा में, यानी ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर दोनों होता है। परिवहन पूछेगा खाद्य पदार्थों का परिवहन तो नीचे से ऊपर दोनों दिशा में होता है, दोनों दिशा में होता है। लेकिन कहेगा कि जल का परिवहन तो केवल ऊपर की ओर होता है। जल का परिवहन कहाँ होता है? ऊपर की ओर। नीचे से कहाँ जाता है? ऊपर की ओर जाता है। जल कहाँ जाता है? नीचे से ऊपर की ओर, जड़ से जाता है पत्तियों की ओर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त किसकी उपस्थिति के कारण लाल दिखाई देता है? रक्त जो है किसकी उपस्थिति के कारण लाल दिखाई देता है? तो हीमोग्लोबिन के कारण। किसके कारण से? हीमोग्लोबिन के कारण से। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा शुद्ध या ऑक्सीजनित रक्त बोले तो रुधिर को हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में ले जाने वाली रक्त वाहिनियां कौन हैं? शुद्ध रक्त को अर्थात ऑक्सीजनित रक्त को हृदय से शरीर के विभिन्न भागों में कौन ले जाती है? हृदय से शरीर में कौन लेकर जाती है? हृदय शरीर में कौन लेकर जाती है? तो धमनी। कौन लेकर जाती है? धमनी लेकर जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा कि हृदय में बेसमों का शिथिलन क्या कहलाता है? हृदय में बेसमों का शिथिलन, शिथिलन का मतलब संकुचन। हृदय में सॉरी शिथिलन का मतलब होता है फैलाव, जिसको बोलते हैं फैलता है। शिथिलन का मतलब होता है फैलाव। तो क्या बोलता है कि हृदय में बेसमों का शिथिलन क्या कहलाता है? शिथिलन क्या कहलाता है? शिथिलन क्या कहलाता है?
तो शीतलन क्या कहलाता है? डायस्टोल। क्या कहलाता है? डायस्टोल। शीतलन क्या कहलाएगा? डायस्टोल। हृदय में, हृदय के बेसमों का शीतलन क्या कहलाएगा? डायस्टोल। क्या कहलाएगा? डायस्टोल। और पूछेगा हृदय के बेसमों का संकुचन क्या कहलाएगा? संकुचन तो बोलेंगे सिस्टोल। संकुचन कहेगा तो सिस्टोल, स से संकुचन सिस्टोल, मैंने स से रहेगा तो सब बोलेंगे तो संकुचन कहेगा तो सिस्टोल, और शीतलन कहेगा तो डायस्टोल, शीतलन कहेगा तो डायस्टोल, इस तरह शीतलन कहेगा तो डायस्टोल और संकुचन कहेगा तो सिस्टोल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा चालनी नलिकाएं कहाँ पाई जाती है? चालनी नलिकाएं जो है वह कहाँ पाई जाती है? चलिए जल्दी से बता दीजिए, चालनी नलिकाएं, चालनी नलिकाएं किसमें पाई जाती है, कहाँ पाई जाती है? चालनी नलिकाएं जो है वह कहाँ पाई जाती है? तो फ्लोएम में। किसमें पाया जाता है? फ्लोएम में। चालनी नलिकाएं कहाँ पाई जाती है? फ्लोएम में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा पौधे के बाहरी वातावरण, बाहरी वायवीय भागों से द्वारा जलवाष्प के निकलने की क्रिया को क्या कहते हैं? पौधे के बाहरी वायवीय भागों द्वारा, यानी पौधे के बाहरी भागों द्वारा जलवाष्प के रूप में जल को निकलने की क्रिया क्या कहलाती है? जल को बाहर निकलने की क्रिया क्या कहलाती है? तो वाष्पोत्सर्जन। क्या कहलाता है? वाष्पोत्सर्जन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कर जल के अवशोषण एवं परिवहन से उत्पन्न होने वाले दाब को क्या कहते हैं? जल के अवशोषण एवं परिवहन से उत्पन्न होने वाले दाब को हम लोग क्या बोलते हैं? जल के परिवहन से उत्पन्न होने वाले दाब को हम लोग कौन सा दाब बोलते हैं? कौन सा दाब बोलते हैं? कौन सा दाब बोलते हैं? तो कौन सा दाब बोलते हैं? तो मूल दाब। क्या बोलते हैं? मूल दाब। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा खनिज लवणों का अवशोषण पौधे किस रूप में करते हैं? खनिज लवण का अवशोषण जो है पौधा किसके रूप में करता है? किसके रूप में करता है? तो आयन के रूप में। किसके रूप में करता है? आयन के रूप में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा एक पेड़ अपने जीवन काल में कितना गुना जल वाष्प उत्सर्जित करता है? एक पेड़ अपने जीवन काल में लगभग जो है कितना गुना जल औसत औसतन जो है एक पेड़ अपने जीवन काल में अपने भार के करीब कितना गुना जल उत्सर्जित करता है, वाष्प के रूप में उत्सर्जित करता है? तो सौ गुना। कितना? सौ गुना। मतलब उसका जितना भार रहता है उसके अनुसार वह सौ गुना उत्सर्जित करता है।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा जाइलम वाहिकाएँ किस प्रकार की कोशिका होती है? जाइलम जो होती है किस प्रकार की कोशिका होती है? तो जाइलम क्या होती है? तो मृत कोशिका। जाइलम क्या होता है? मृत कोशिका। जाइलम क्या होता है? मृत कोशिका। जाइलम को दारू भी कहते हैं। हिंदी में क्या बोलते हैं? दारू। और फ्लोएम क्या होती है? तो जीवित कोशिका। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त या रुधिर है, रक्त या रुधिर क्या है? एग्जाम में पूछा हुआ है रक्त या रुधिर क्या है? तो तरल संयोजी ऊतक। रक्त या रुधिर क्या है? तरल संयोजी ऊतक। इसका पीएच मान कहेगा तो सात पॉइंट चार होता है। रक्त का पीएच मान कितना होता है? सात पॉइंट चार। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त प्लाज्मा में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? रक्त प्लाज्मा में किसकी मात्रा जो होती है सबसे ज्यादा होता है? रक्त प्लाज्मा में किसका मात्रा सबसे ज्यादा होता है? किसका मात्रा सबसे ज्यादा होता है? चलिए तो किसकी होती है सबसे ज्यादा, किसका होता है? तो जल की। रक्त प्लाज्मा सबसे मात्रा किसका होता है? जल की। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा किसकी दीवार सबसे मोटी होती है? किसकी दीवार जो होता है मोटा होता है? किसकी दीवार जो होता है मोटा होता है? ये भी एग्जाम में पूछा हुआ है। किसकी दीवार जो होती है मोटी होती है? चलिए जल्दी से बता दीजिए किसकी दीवार जो है मोटी होती है? तो धमनी की दीवार क्या होती है? मोटी होती है। धमनी की दीवारें क्या होती है? मोटी होती है। लेकिन इसमें आलिंद और नीलय दिया है। आलिंद और क्या दिया है? नीलय। तो नीलय की दीवार क्या होती है? मोटी होती है। आलिंद का होता है पतला और नीलय क्या होता है? मोटा। तो इसमें गलती हो गई समझिए, आलिंद हो जाएगा दोनों, दोनों आलिंद की क्या होती है? दीवारें क्या होती है? मोटी होती है। सॉरी, नीलय, नीलय की दीवारें क्या होती है? मोटी। और आलिंद की क्या होती है? पतली। आलिंद की क्या होती है? पतली। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। त्रिदली कपाट कहाँ स्थित होता है? त्रिदली कपाट जो है वह कहाँ अवस्थित होता है? त्रिदली कपाट, त्रिदली कपाट कहाँ स्थित होता है? त्रिदली कहेगा कपाट कहाँ स्थित होता है? तो कहाँ होता है? तो आलिंद निलय छिद्र पर। आलिंद निलय छिद्र पर, दायां आलिंद निलय छिद्र पर, दायां आलिंद निलय छिद्र पर क्या रहता है? त्रिदली कपाट रहता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अग्र महाशिरा तथा पश्च महाशिरा कहाँ खुलता है? अग्र महाशिरा तथा पश्च महाशिरा जो है वह कहाँ खुलता है? तो दाएं आलिंद में। कहाँ खुलता है? दाएं आलिंदों में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा एस ए नोड, इसको बोलते हैं sino auricular node. S A node या इसी बोलते हैं sino auricular node. Sino auricular node को क्या कहते हैं? साइनो को क्या कहते हैं?
तो क्या बोलते हैं? तो तंत्रिका ऊतक, या इसे बोलते हैं पेस मेकर। क्या बोलते हैं? Pace maker. S A node या साइनो ऑरिकुलर नोड को क्या बोलते हैं? पेस मेकर। एग्ज़ाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। पेस मेकर क्या बोलते हैं? Pace maker. S A node को क्या बोलते हैं? पेस मेकर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कर किसमें शुद्ध और ऑक्सीजनित रक्त का प्रवाह होता है? किसमें शुद्ध और ऑक्सीजनित ऑक्सीजनित रक्त का प्रवाह होता है? तो फुफ्फुस सीरम। किसमें? फुफ्फुस सीरम में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त को सामान्य से अधिक हो जाना क्या कहलाता है? रक्त को सामान्य से अधिक हो जाना क्या कहलाता है? जितना रक्त रहता है उससे जब अधिक हो जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? रक्त को सामान्य से अधिक हो जाना क्या कहलाता है? तो हाइपर टेंशन क्या कहलाता है? हाइपर टेंशन कहलाता है। क्या कहलाता है? हाइपर टेंशन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त का तरल भाग प्लाज्मा आयतन के हिसाब से पूरे रक्त का कितना प्रतिशत पाया जाता है? पूरे रक्त का कितना प्रतिशत पाया जाता है? तो पचपन प्रतिशत। कितना? पचपन प्रतिशत। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ऑक्सीजन का वाहक कहलाता है। ऑक्सीजन का वाहक क्या कहलाता है? तो हीमोग्लोबिन या लाल रुधिर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा फुफ्फुस चाप कहाँ से निकलती है? फुफ्फुस चाप जो होता है वह कहाँ से निकलती है? कहाँ से निकलता है? तो दायां निलय से, दायां निलय से। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा द्विदली कपाट कहाँ अवस्थित होता है? द्विदली कपाट कहाँ स्थित होता है? तो बायां आलिंद निलय छिद्र पर, बायां आलिंद निलय छिद्र पर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। महाधमनी चाप कहाँ से निकलती है? महाधमनी चाप जो होती है वह कहाँ से निकलती है? तब बायां निलय से। कहाँ से निकलता है? बायां निलय से। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा एक स्वस्थ व्यक्ति का सामान्य स्थिति में प्रकुंचन दाब और अनुशिथिलन दाब का अनुपात होता है। प्रकुंचन दाब और अनुशिथिलन का अनुशिथिलन दाब का अनुपात कितना होता है? तो 120 बटे एक सौ अस्सी एम एम, एक सौ बीस एम एम बटे एक सौ अस्सी एम एम एच जी के बराबर होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त परिवहन के दौरान हृदय में रक्त का भरना तथा बाहर निकलना क्या कहलाता है? रक्त परिवहन के दौरान हृदय में रक्त भरता है तथा हृदय में रक्त भरता है, फिर वह रक्त बाहर निकलता है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं? तो हृदय चक्र। क्या कहलाता है? हृदय चक्र।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कह सीरम कहलाता है, सीरम जो है क्या कहलाता है? तो हम किसको बोलते हैं? तो फाइब्रोजीन रहित प्लाज्मा क्या बोलते हैं? सीरम। फाइब्रोजीन रहित प्लाज्मा क्या बोलते हैं? सीरम। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हृदय गति के दौरान हृदय और पेरिकार्डियल झिल्ली के बीच होने वाले संभावित घर्षण से बचाता है, माने कौन जो है घर्षण से बचाता है? तो पेरिकार्डियल द्रव। कौन बचाता है? पेरिकार्डियल द्रव। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कर रक्त या रक्त दाब किस अंतर द्वारा मापा जाता है? रक्त या रक्त दाब जो है किस अंतर द्वारा मापा जाता है? तो रक्त दाब मापी या स्फाइग्मोमैनोमीटर। स्फाइग्मोमैनोमीटर ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा हुआ है कि रक्त दाब किससे मापते हैं? तो स्फाइग्मोमैनोमीटर, स्फाइग्मोमैनोमीटर या रक्त मापी, रक्त दाब मापी द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। हृदय के वेश्मों का संकुचन क्या कहलाता है? देखिए आगे क्वेश्चन करा, हृदय के वेश्मों का संकुचन क्या कहलाता है? संकुचन क्या कहलाता है? तो सिस्टोल। क्या कहलाता है? सिस्टोल। और कहेगा शिथिलन क्या कहलाता है? तो बोलेंगे डायस्टोल। शिथिलन क्या? डायस्टोल। और संकुचन क्या कहता है? सिस्टोल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पचा हुआ तथा क्षुद्रांश बोले तो छोटी आंत द्वारा अवशोषित वसा का परिवहन किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा होता है? तो लसिका द्वारा। किसके द्वारा? लसिका द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। जल के परिवहन में मूल दाब किस समय विशेष रूप से प्रभावी होता है? जल के परिवहन में मूल दाब विशेष रूप से किस समय प्रभावित होता है? तो रात में। कब होता है? रात में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा प्रकाश संश्लेषण के विलेय उत्पादों का परिवहन क्या कहलाता है? प्रकाश संश्लेषण के विलेय उत्पादों का परिवहन क्या कहलाता है? विलेय उत्पाद का परिवहन का मतलब एक स्थान दूसरे स्थान तक जाता है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? तो स्थानांतरण। क्या बोलता है? स्थानांतरण। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। पादप के वायवीय भागों द्वारा बाष्प के रूप में जल की हानि क्या कहलाता है? पादप के वायवीय भागों द्वारा उन्हें बाहरी भाग द्वारा बाष्प के रूप में जल जो निकलता है, हानि होता है, उसका क्या बोलते हैं? तो बाष्पोत्सर्जन। क्या बोलते हैं? बाष्पोत्सर्जन। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त या रुधिर को एकत्रित कर शरीर के विभिन्न अंगों में, शरीर के अंगों से हृदय में कौन लाता है? हृदय में कौन लाता है? हृदय में कौन लाता है? सीरा। कौन लाता है? सीरा।
चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मछली के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? मछली के हृदय में कई कोष्ठ होता है? तो दो कोष्ठ होता है। ये भी एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा हुआ है कि मछली के हृदय कितने कोष्ठ में बटा होता है? दो कोष्ठ में। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। स्थलचर या सरीसृप, जैसे कुछ हो गया सांप, जंतुओं के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? स्थलचर माने स्थल, जल, स्थलचर माने जल और स्थल दोनों पर रहने वाले या सांप में जंतुओं के हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? तो तीन। कितने कोष्ठ होते हैं? तीन कोष्ठ होते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे शरीर में भोजन, कौन भोजन, ऑक्सीजन तथा व्यर्थ पदार्थ का परिवहन करता है? कौन परिवहन करता है? तो रुधिर। कौन करता है? रुधिर। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कह रहा है कि हमारे शरीर में कौन भोजन, कार्बन डाइऑक्साइड तथा नाइट्रोजनी व्यर्थ पदार्थ का विलीन रूप से परिवहन करता है? विलीन रूप से परिवहन करता है तो कौन करता है? तो प्लाज्मा। कौन करता है? प्लाज्मा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रक्त लाल रंग का गाढ़ा तरल पदार्थ होता है जिसका पीएच मान कितना होता है? गाढ़ीय जो होता है, गाढ़ा क्षारीय द्रव होता है, क्षारीय तरल पदार्थ होता है, उसका पीएच मान कितना होता है? तो सात पॉइंट चार। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। खुला परिवहन तंत्र पाया जाता है। खुला परिवहन तंत्र किसमें पाया जाता है? तो केचुआ में, तितली में, कॉकरोच में और तिलचट्टा में, ये सभी में जो होता है खुला परिवहन तंत्र पाया जाता है। ये भी एग्जाम में पूछा हुआ, कई एक बार पूछा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। मानव हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? मानव हृदय एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो सत्तर से पचहत्तर बार, ऐसे एक्यूरेट कहेगा तो बहत्तर बार। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। एक एक धड़कन में कितना समय लगता है? एक धड़कन में कितना समय लगता है? तो कितना लगता है? तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट आठ ज़ीरो से ज़ीरो पॉइंट आठ तीन सेकेंड। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। किसमें किसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है? तो श्वेत रक्त कण में। किसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है? सॉरी, लाल रक्त कण में। किसमें नहीं पाया जाता है? लाल रक्त कण में केंद्रक नहीं पाया जाता है। लाल रक्त कण में केंद्रक नहीं पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। करा इनमें से कौन एंटीबॉडी बनाकर रोगाणुओं को नष्ट कर देता है? रोगाणुओं को कौन नष्ट कर देता है? कौन है? तो लिम्फोसाइट। कौन नष्ट करता है? लिम्फोसाइट। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। कौन जो है एक पेशीय केंद्रीय पंप है, अंग है जो मुट्ठी के आकार का होता है? तो कौन होता है? तो हृदय। कौन होता है? हृदय। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। बस इतना ही लास्ट क्वेश्चन है। आप लोग को यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स जरूर बताइएगा। मिलेंगे अगले वीडियो में।